तो hello students, welcome to IFS। तो जैसा आप देख सकते हैं, जो हमारी SHORT CONCEPT की सीरीज चल रही है उसी के अंदर मैं लेकर आया हूं आपके लिए tricks to remember MAXWELL relations in THERMODYNAMICS। तो जो THERMODYNAMICS में MAXWELL RELATIONS है उनको याद रखने की मैं ट्रिक बताने वाला हूं आपको। सो देखिए, सो बच्चों डेरिवेशन बहुत बड़े हैं, मैं MAXWELL EQUATIONS के चार MAXWELL EQUATIONS हैं, उनके डेरिवेशन करोगे तो बड़े टाइम नहीं मिलेगा आपको इतना एग्जाम में कि आप उन्हें डिराइव करके वहां पर उनका रिजल्ट यूज करो। तो मैं यहाँ पर ट्रिक बताने वाला हूं। तो देखिए, एक साइकिल बनानी है आपको टी, वी, एस और पी, यानी कि टेम्परेचर, वॉल्यूम, एंट्रोपी और प्रेशर की एक ऐसी साइकिल बनानी है। ओके, और यहां पर आपके दो घर हैं, आपको मार्क कर लेना है टी और एस, वी और पी से अभी कोई मतलब नहीं है। ठीक है, इस साइड में लिख लेना है आपको क्लॉकवाइज, नीचे इसके एंटी क्लॉकवाइज, उससे नीचे एंटी क्लॉकवाइज और उससे नीचे क्लॉकवाइज। ठीक है, तो clockwise, anti clockwise, anti clockwise, clockwise. Clear? अब क्या करना है, पहला घर उठाओ टी, टेम्परेचर से क्लॉकवाइज चलो, टेम्परेचर से क्लॉकवाइज चलो भाई, क्या आएगा देखो, T V S P, T V S P. अब लिखना कैसे है समझो, टी वी एस पी लिखना ऐसे है इस डायरेक्शन में, टी वी एस पी। अब बस क्या करना है, डेल लगा दो इसके आगे, जो यहां पर कांस्टेंट, जो यहां पर वेरी कर रहा है एस, इसको यहां पर कांस्टेंट कर दो, जो यहां पर वेरी कर रहा है वी, इसको यहां पर कांस्टेंट कर दो। ठीक है, ये आपका पहला MAXWELL RELATION। एक बात यहां पर ध्यान रखने वाली ये है बस कि क्लॉकवाइज में माइनस आएगा और इस वाले क्लॉकवाइज में माइनस आएगा, बाकी दोनों में पॉजिटिव आएगा। ठीक है, तो यानी कि मैं टी से चला था क्लॉकवाइज, तो मैंने लिख दिया T V S P, minus sign और लगाना है, माइनस साइन लगा दो, ये लो, ये हो गया आपका पहला MAXWELL RELATION। दूसरा MAXWELL RELATION की बात करते हैं। दूसरा MAXWELL RELATION जो आएगा बच्चों आपका, वो आएगा क्या, इसी से, इसी घर से चलना है, टेम्परेचर से ही। अब की बार चलना है एंटी क्लॉकवाइज। एंटी क्लॉकवाइज कैसे होगा, ऐसे टी पी एस वी, लिखने का स्टाइल वही है, टी पी एस वी, लिखने का स्टाइल वही है, डेल लगा दो सबके आगे, यहां पर जो वेरी कर रहा था एस यहां पर कांस्टेंट मान लो, यहां पर जो वेरी कर रहा था पी इसको यहां पर कांस्टेंट मान लो। ये हो गया आपका second MAXWELL RELATION of THERMODYNAMICS। यहां पर पॉजिटिव है तो पॉजिटिव ही रहने दो। अब चलते हैं थर्ड MAXWELL RELATION की ओर। तो थर्ड MAXWELL RELATION देखिए क्या होगा।
तो थर्ड की तरफ चलिए। अब मेरा इस वाले घर से जो टेम्परेचर में मेरा घर था, यहां से मैं दोनों तरफ ले लिया, क्लॉकवाइज भी और एंटी क्लॉकवाइज भी। अब दूसरे घर पर आ जाओ एंट्रोपी पर। एंट्रोपी से चलना है एंटी क्लॉकवाइज, यानी कि एंट्रोपी से एंटी क्लॉकवाइज कैसे, ये क्लॉकवाइज ये anti clockwise. S V T P लिख दो, एस वी टी पी, लिखने का स्टाइल वही ऐसे ऐसे ऐसे, ठीक है, लिखने का स्टाइल मेरा वही एस वी टी पी मैंने लिख दिया, एस वी टी पी लिखता हूं वापस से, अभी थोड़ा छोटा करके लिख देते हैं जिससे इसी बोर्ड पर हमारे चारों रिलेशन आ जाए। S V T P, S V T और पी, ये मैंने लगा दिया डेल, ठीक है, लिखने का स्टाइल वही था, ऐसे ऐसे ऐसे, S V T P ऐसे ऐसे ऐसे, S V T P, okay. जो यहां पर वेरी कर रहा था टेम्परेचर से यहां पर कांस्टेंट कर दिया, जो यहां पर वेरी कर रहा था वॉल्यूम उसे यहां पर कांस्टेंट कर दिया। ये हो गया third relation of Maxwell thermodynamics में थर्ड रिलेशन। फोर्थ रिलेशन देखिए, फोर्थ रिलेशन क्या है, अब हम कौन से घर पर हैं अपने, एस वाले घर पर। एंटी क्लॉकवाइज हो चुका है, क्लॉकवाइज लेना है तो क्लॉकवाइज कैसे आएगा, एस पी टी वी, लिखने का स्टाइल वही S P T V, del लगा दो सबके आगे, जो यहां पर कांस्टेंट, जो यहां पर वेरी कर रहा है टेम्परेचर उसे यहां पर कांस्टेंट, जो यहां पर वेरी कर रहा है प्रेशर उसे यहां पर कांस्टेंट, साथ में क्लॉकवाइज ले रहे हो तो माइनस साइन और लगा देना, बस काम खत्म आपका, ये लो। ओके, तो ये आपके चार MAXWELL RELATIONS हो गए। इसको याद करने की ट्रिक भी मैंने आपको बता दी। इसके ऊपर एक कॉन्सिक्वेंस करा देता हूं, देखो इसका कॉन्सिक्वेंस क्या है। जैसे फर्स्ट कॉन्सिक्वेंस में बात करूं तो यू, यू जो होता है हमारा इंटरनल एनर्जी आइडियल गैस की वॉल्यूम पर डिपेंड नहीं करती, वॉल्यूम से इंडिपेंडेंट होती है। तो यही मैं निकालना चाहता हूं कि यहां से क्या आता है, ठीक है, मैं निकालता हूं। तो यू क्या, डी यू क्या होता है हमारा, T D S minus P D V, D U is equal to Q minus W, D U is equal to T D S minus P D V. अब मैं क्या करूंगा, del U by del V at constant, at constant del U by del V at constant temperature, ये जीरो आना चाहिए क्योंकि मुझे पता है at constant temperature ideal gas की इंटरनल एनर्जी वॉल्यूम पर डिपेंड नहीं करती है। तो del U by del V at constant temperature देखो क्या आएगा, T del S by del V at constant T minus P, यही आएगा, क्लियर, यही आएगा आपका। अब del S by del V at constant T की वैल्यू कहां से लोगे, del S by del V at constant T की वैल्यू ये रही, del P by del T at constant V लिख दो, del P by del T, del P by del T at constant V लिख दो। यहां पर टेम्परेचर था, ये माइनस पी हो गया। अब एक बात बताओ, P V is equals to N R T होता है, तो del P by del T at constant V करूंगा तो क्या आएगा, P is equals to del P by del T at constant V करते हैं, del P by del T at constant V करते हैं, ठीक है, del P by del T at constant V करा तो del P by del T at constant V यहां पर कितना आ जाएगा, N R by V. V को कांस्टेंट रखा है, टेम्परेचर के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करा है, क्लियर। तो यहां पर आ गया मेरा एन आर बाई वी। अब इसको यहां पर रख दो उठाकर, एन आर बाई वी और टेम्परेचर यहां पे था माइनस पी। एनआरटी क्या होता है आपका, पीवी, वी से वी कट गया, पी माइनस पी कितना आ गया, जीरो। तो ये इसका कॉन्सिक्वेंस है कि इंटरनल एनर्जी जो आइडियल गैस की है at constant temperature with respect to volume जब आप डिफरेंशिएट करोगे, मतलब इंटरनल एनर्जी आइडियल गैस की वॉल्यूम पर डिपेंड नहीं करती एट कांस्टेंट टेम्परेचर। ये इसका कॉन्सिक्वेंस मैंने बताया, इसका यूज बताया कहां पर होगा MAXWELL RELATIONS का। तो आप सबको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, शेयर कर दिए, लाइक करिए, हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं करा सब्सक्राइब कर दीजिए। हम इसी तरीके की SHORT CONCEPT वीडियोस आपके लिए लाते रहेंगे। Thank you.